आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार मोदी की सुरक्षा में चूप को लेका नवजोद सिंग सिद्टू का तांच की सांडे लाग के रुके थे आप 15 मिनिट से परिशान हो गए तीन दिनों की शांदार देजी के बाद साल 2025 पे पहली बाद के साथ बंद हुए भारती शेयर बाजार बढ़ते कुरोना को लेकर पीच आपका बड़ा फैसला यूपी की चनावर राली हैस था कि मैंपुरी में बदले कास मैंपुरी के साने के स्कूल का नाम शहीद जनरल बिपिन रावत के नाम पर होगा नमस्कार मैं हूँ आपके साथ पीश्वीत अगरक और आप देख रहे हैं प्राइम टीवी आई नज़र डालते उत्रपदेश की कुछ का आज कबर उपर उत्रपदेश की राजदानी लखनो समयत कई जिलो में कुरवार की सुबह से हो रही रिमजिम भारिश ने मौसम का मिजास बदल दिया है इस पारा सामान इसे काफी नीची आ गया है और दिन निकलने के साथ ही रिमजिम भरसाथ शुरू हो गई है सुरज के नहीं दिखने और रिमजिम भरसाथ से मौसम में ठंडक हो गई ठंडी हवाव ने सभी सर्दी काल लोगों को एहसास कराया कोरे और बातलों की वज़े से ठंड का एहसास बले ही बढ़ गया हो लेकिन बीती रात के आखड़े बता रहे हैं की ठंड से पहले कम हुई थी बीती रात ज़्यादातर शेहरों में रात का नियूंतम तापमान बढ़ा हुआ दर्ज किया गया राज़ानी लखनों में 11.6 डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज किया गया चलिए आपको दिखाते हैं बतली मौसम के प्रदेश के कई जिलों के हमारे समवधातों की ये खास रिपोर्ट आपको बताना चाहेंगे फरुखावाद में मौसम का मिजाज थोड़ा सा बिगड़ा हुआ है बीते दो जने से हलकी बुनावादी की वज़े से यहांज का जो सामाने जिन जीवन है वो अस्तविस्त है फरुखावाद में हलकी बुनावादी हो रही है जिससे की यहां के जो आम जनता है उसका जीवन अस्तविस्त है खास कर जो बुजरगों की जो समस्या है वो इसमें बढ़ी हुई है सरदी के कारण और आपको बताते चलें किसानों के माथे पर चिंता की लकीरे हैं और किसानों के लिए जो बारिस हो रही है हलकी गुदावादी है यह लाबकारी भी है और हांकारी है क्यांकि जिन किसानों द्वारा गिहों की भुबाई की गई उनके लिये जो बारिस हो रही है वो लापकाजि सावित हो रही मुश्ध बृश Maar 2 लोग घर में दुबके हुए है और अब देख सकते हैं। इसे में लोगों को जो घर से निकलना है भोती कम है और घर में दुबके हुए हैं, और खासा जो बुजुर्ग जो हें उनको बड़ी परेशानयों का सामना करना पड़ रहा है। और इससे कह सकते हैं कि जो फरुखाबाद में आम सामाने जन जीवन है वो सोड़ा सा अस्त विस्त नजर आ रहा है फरुखाबाद से प्राइम की वी के लिए सुन्दर आज फत्यपुर जनपद में सुबह से लगातार हो रही बारिश में लोगों को घर में दुबकने के उस पर कडाके की ठंड और इसके बाद असमय हो रही बारिश और अगर इस बारिश का आगर हम फाइदा भी देखें तो कहीं हद तक गेहों की फसलों के लिए ये बारिश पूरी तरीके से एक अबरत के शमान है पर अगर हम सहरी जीवन को छोड़ करके देहात की तरफ अग बरतमानी सिती पर जो पसपालक है उनके सामने सबसे बड़ी समस्या खड़ी हो गई है कि आखिरकार हम अपने पस्वों को किन सुरच्छी तिस्थानों पर बाने तो ऐसी सित्विवन पर गाओं का आदमी या सहर का आदमी दुबड़ा में फसरा हुआ है आखिर कब इस से मिलेगी अगर हम और भी बात करें तो इस हो रही बारिश के लिए मौसम विभाग के बैग्जानी भी नहीं कोई कयास लगा पा रहे है कि आखिरकार ये बारिश का हमेंगी केमरा मेंन आलोग के साथ अमर दी प्रपाठी प्राइम टीवी फटे को अब कबर राइबरेली से ह जहां पर प्रदान मंतरी नरेंद भूती के काफिले को रोग दिया गया था जिसे नाराजबार्ती जद्धा पार्टी के कारकरताओं ने प्रदर्शन किया ये वह आरकरताओं ने सांसद और कॉंग्रेस के राश्तीय अग्शोनिय गांदी का पुतला फूका उन्होंने जि परामादनिये नरेन दामोदर दास मोजी ती कल बिठंडा काईक्रम में जारत जनसावा को संबोधित करने कांग्रेस के कुछ तुष मांसिता के कारकरताओं द्वारा हमारे देश के स्वस्वी पैदान मंत्री जी के काफिले को रोक कर हाइवे पे 20 मिनिट तक उनके ओपर घा कांग्रेस पाल्टी के कारियाले के सामने चिन्नी सरकार जो पंजाब की सरकार उसका पुतला दहन वा राष्टी अध्यच कांग्रेस की सोन्या गांधी का पुतला दहन किया वा हमारी युवा मोर्चा के सभी कारकरताओं ने जिसमें हमारी युवा मोर्चा के नगर अध्य निलेश सचान जी वा सुमित पांडे जी के नित्वत में हम लोगों ने एक बहुत बड़ा जना अंदोलन छेड़ने का काम किया है अगर इसी तरह और भी कोई आगे कार होता है तो हम भारती जनता पाल्टी के युवा मोर्चा के सेर हमेशा कटबर्द खरे रहेंगे जैए खबर मौव से है जांसदर तैसील पर अपनी जमीन पर एक जिकित सक के कबजा करने का आरूप लगाते हुए अपने परिवार के साथ एक व्यक्ती आमरा नंशन पर बैट गया आमरा नंशन पर बैटते ही तैसील परशासन में हड़कम हज गया जिसके बाद तैसील परशासन ने पीड़ित व्यक्ती को तैसील परिसर में कोरोना प्रोटकाल का हवाला देते हुए धरने पर नहीं बैटने की हिदायत दी जिसके बाद पेड़ित परवार तैसील परिसर में धरने पर बैठा रहा जबकि संबन में आरोप लगा रहे डॉक्टर आई मज़र ने बताया कि वो उनकी जमीन है जिसका कागज उनके पास मौजूद है कि कि इसके पर भिवली के पौँ खरें के मैं जैका सफरीन और तो भीना एक मिहीं आवकल कि फटा हूए में जा श्रिथेर्न उचाहईए 7 कि आपको अगर अंशन करना है करना मति बिखा खरें करें को कि खाल्शा उप्थर दछे तोबरा में मेरी मा की नाम भुमधरी है और इस खबर पज़ादा जानगारी के लिए हमारे साथ तमारे समवादा था कमलेश पाल मौ से चुड़े हुए हैं कमलेश क्या कुछ जानकारी मिल पारी है इस कारपर पर आखिर क्या है पूरी घटना आपको बता दें सिगाजे कि यह जो मामला पूरा जो है यह परिवार पीडित इनको न्या नहीं मिल ला है न्या के लिए इनों दर बटक बटक के और डियमेश चक जाए और अब तक इनको न्या नहीं मिला है कमलेश जिस तरीके से बोला जा रहा है यह लोग भूकरताल पर बैठे हैं कितने समय से लोग भूकरताल पर बैठे हैं यह लंब दस दिन हो गया अब तक इनको कोई कुछ हुआ नहीं और इनों लोग जबरज़स्टे जो बूकरताल पर बैठे हैं अच्छा यहां पर जिस अब तक कोई करवाई नहीं हो रही है तो जिस तरीके से डॉक्टर अजर यहां पर अपना पेपर भी दिखारें वो भी बोल रहे हैं कि हमारे पास भी पेपर हैं तो किन के पेपर की सथिता जाहिर हो रही है अब इसकी भी से मैं सिटी मजिश्ट ने कहा कि जाच हो रहे है जाच होनेक बाद अगर पाया जाएगा तो उनको ही दिया जाएगा बाद बाद शुक्रिया कामलेश हमारे साथ इस खबर पजूडने के लिए खबाल अखीमपुर कीरी से है जागाउ कंद हरिया के भगवन नगार कुलराग जाना वाले पुल बारिश की वज़े से तूट गया था उस पुल के स्कूल में पढ़ने वाला चातर बुले से जा रहा था जाध गने कोवरे के चलते बाइक सवाच छातर तूटी पुलिया में जागिरा जिसके मौके पर ही उनकी मौत हो गई जिसके सूचना ग्रामीडों ने पुलिस को दी जिसके बाद पुलिस ने ग्रामीडों की मदद से शब को पुलिया से बाहर निकल वाया और परीजिनों के मामले की सूचना दी वही बात्चीत के दोरान ग्रामी ने जानकारी देते हुए बताया कि एपुल तीन महीने से टूटा था जिसकी जानकारी इस्थानी विदायक के अलावा प्रशासन को भी दी गई थी जिसके बावजूद अब तक पुलिया का निर्मार्ण नहीं कराये गया खबर लखीम पुर्खीरी से आपको पताई जा रही है जहां पर एक पुलिया के टूटने की बात सामने आई है जहां पर कई समय से पुल टूटा हुआ था लोगों ने इसके मरमत की बात भी कही गई थी उसके बाद भी इस पुलिया का निर्मार्ण नहीं किया गया वहाँ पर एक बाइक सवार की मौत हो गई है जिसकी सूचना ग्रामीडों ने पुलिस को दी और जिसके बाद पुलिस ने ग्रामीडों की मदद से शब को पुलिया से बाहर निकल वाया और परिजनों के मामले की सूचना दी गई वहीं बाचीत के दोरान ग्रामीडों ने ये भी जानकारी दी कि ये पुल तीन महीने से टूटा था जिसकी जानकारी इस्थानी विधायक के अलावा प्रिशासन को भी दी गई जिसके बावजूद अब तक पुलिया का निर्मार्ड नहीं कराया गया और इस कबर पर जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे समवादा ता दीरज तेवारी हमारे साथ फोल लाइन पर जोड़ चुके हैं तो दीरज क्या कुछ जानकारी मिल पारी है क्या है पूरा मामला जाता है तो जाजी तोगरा लोगों को आना जाना भी बिच्ट पर जा यह तो यह तरीके से आज सुबह बड़ी गटना हुई है उसके चलते अब क्या कारवाई की जारी है किस तरीके का माहॉल देखने कर देखने मिल रहा है जाजी बिल्कुल बटागे जो पैसिल प्रशाप्त में सुरी तरीके से पला जा जाए आनम खान में इडर सोड़ी ओट कारवाई करिके अपने आपको बचावा चाह रहा है उधना से लेकिन वहां पर अगर जो ग्रामीरों की बात करने जो ग्रामीरों सुरी तरीके से मान क अपने आपको बचाता हूँ नगर आ रहा है जी बहुत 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 चुक्रिया दीराज हमारे साथ इस खबर पर जुड़ने के लिए देवरिया में दिसंबर महिने की समापती होने के साथ ठन टेजी से पढ़ने लगी है जा शहर में कोरा चाह हुआ है सडकों पर कोरे की धुन से वाहनों की रफतार धीमी हो गई है ठन को दूर करने के लिए कई लोग जगे अलाफ जला रहे है तो वहीं सुबाद चौक, बस स्टेंड और जिलास पताल में नगर पालिगा की तरफ से अलाफ की विवस्था की गई है जिससे रागिरों को ठन से रहत मिल सके ठन को लेकर प्राइम टीवी ने लोगों से जाना ठन का हाल हम इस समय देवरिया जनपत के सुबाद चौक पे महजूद है यहाँ पर कुछ लोग अलाव की विवस्था करके आग जला कर अपने शरीर को कर्म कर रहे हैं आपको बता देंगी यहाँ पर एक लोग आख अलाव सुग रहे हैं सब्याने में इस फंट का प्याता हुआ प्रवासिनि इस पर भाता हैं आख अलाव नुथा टाहिए है कि जलेगा उसके बार से कवल खिधान सेतस्कु लांड और सिन गाना है लेकिन होत्ता घोस्ता है कि व्वास्ता किया गया है जानते हैं कि खंड के बारे में जया गए कि आपको बता दें कि आपको बता दें कि आप अभी बिवस्ता किया गया है। मैं प्राइम टीवी से रवीडा बस्देवरिया। खबर लखीम पूर खीरी से है जा हैतरबाद छेट के बिहारे पूर जंगल के पास मुख्बिर की सूचना पर फुलस ने कच्ची शराब बना रहे लोगों को पकड़ लिया और उनसे कब्जे के लहन परी डश्ट कर दिया जबकि शराब का करुबारी भागनी में सफल रहा। इस कारवाई के बाद बर्भारी निरिकशक ने बताया कि फरार अभ्यूक तो पर जल्द कारवाई की जाएगी वही उद्यपर के पास एक महिला को कच्ची शराब बेचते हुए पकड़ा गया जिसके कब्जे से 20 लीटर शराब बरामद हुई है। इस जुरान एस पी ने बताया कि पर तक्विवक की शिनाक तो हो चुकी है और जल्द ही आरूपियों के खिलाफ कारवाई की जाएगी। इस ने शव को कब्जब लेकर जाज परताल में चुट गई है। जन्वजी 2022 की बीती रात में स्वामिद्यानंद सरस्ति इंटर कॉलेज सक्तिपुर के कॉलेज के स्टोर रूम में दो ब्यक्ति जिसमें का नाम स्युकुमार सनाफ रामदीन निवासी हर्जनपुर, बावु, ठाना हरैया और दूसरा अज्यांत। दोन उसी लगभग चार भाई नौकी कोठरी में सोय हुए थे और उसमें उन्होंने सरदी से बचाओ के लिए अपने उसके नीचे आग जला के रख लिया था और जिससे अंदर से दरवजा बन था और आग की वज़ा से धुआ पत्पन हुआ और इसमें दोनों की जलने और घुटने से मिलते हो गई जिसकी सूचना प्राप्थ होने पर सुवह पत्काल मौके पर पुलिस पहुंची दोनों के सवों का पंचायत नमा भरा जा रहा है और इसमें अग्रिफ बैधानिक कारवाई की जा रही है अलिगर के थाना गांधी पार्क शेतर में नगलामान सिंग की एक कारचाला को बाइक सवारतीन अग्यात युकों ने गोली मार दी गोली कान के बाद हालत गंभीर पुलिस ने घायल को अलाज के लिए इस्पताल में भर्ती कराया बतादे की फायरिंग के बाद से अग्यात बत्मा अश्मौकी से फरार हो गया वहीं अब घायल का अस्पताल में इलाद जारी है साथी पुलिस ने पीड़ित की तहरीर के आधार पर केस तरच कर लिया है और उसी के आधार पर आगी की कारवाई जारी है पर उन्ने गाड़ी लोखवाई अच्छा अच्छा फिर वह उतर के क्या बात होगी में देख हूँ वह वह थी तरकर कि तुनी दिर में वह आया तमन चले आधार आपके गोली मार दी ने खबर आगरा से है जान शम्शाबाद थाना शेदर के राजा किड़ा मार घड़ी थाना बाइपास के पास से विश्वंदू परिशद और बजरंग दल के कारकरताओं ने दो टेंपों में गोवन शिपा कर ले जा रहे चार तसक्रों को जम कर पीटा जिसकी सुष्टा पर पहुंची पुलिस ने चारत तसक्रों को इहरासत मिलिया जबकि मौके पर मौजोद विश्वंदू परिशद और बजरंग दल के कारकरताओं ने जंग करंगावा किया जहां मौजोद पुलिस अधिकारियों ने मामली को शांत कराया और प्रदर्शन कर रहे लोगों को कारवाई का आश्वासं दिया आज समसावाद बाई पास थाना की गड़ी पर दो टेंपू जिस से हिंदू पसद बजरंग दल के कारकरताओं ने पकड़े कुछ गौकस होटल पर भोजन कर रहे थे और पता चला हमारे कारकरता जा रहे थे वहीं से वह पकड़े अठार है गोवंस उसमें निमला है और 6-7-6 थे उसकी अंदर और वहके पर पूरा प्रसासन था उनके साथ और तेंपू दो टेंपू पकड़े गए हैं तेंपू और उनको चार लोग पकड़े गए उसमेंसे दो भग गए और बोवी परसासन की एक दो टीम पहुंची है उन्हें पकड़ने के लिए दो तीन जगए डविसी डाली है और बांकी की जो गौकस हैं उनके नाम चिन्नित करके उनके ख़लावी कारवई और इनके ख़लाए चार आदमी गिरफतार हो पाएं बाकी पुलिस पिसादने चूटके भाग गए पकड़े पिसादने इसी जगह पैजाम मैं बैटा हो आप किस तरह की पुलिस से गाड़ी जो गारिया चार बरी हैं उसे गाड़ी लेके जाए पोस्माटम करें वहां रिपोट आएगी हमें लिखित अस्वासंदी है चाहिए बड़े पिसादने अदकारियां से वह अस्वासंदी के इस तरह की गटना द्वार अजनता चेत्र में नहीं होगी खबर अलिगर से है जाताना कवार्सी लाके के स्वान जनती नगर में कजारया टाइल्स के शूरू में शौर्ट सार्किट की वज़े से आग लग गई जिसकी सूचना पर पहुंचे फायर बिक्टरेट की टीम ने आग बरकाब उपाया जबकी आग लगने से दुकानदार के मताबिक 25 से 25 लाग तक के रुपए का नुकसान पताया जा रहा है पर पर बिक्टरेट को सुचना करी और तुरंद हम यहां खोद मैनुली आये हमने अपने सब लेबर बुलाई और हमने बाल्टी से पानी मार के यह सब यहां से आग हो जाई जब हम पहुंचे तो यहां लपते चल रही थी पूरी तरीके से और आग यह तक यह सब लाइट हमारा टाइल्स के अगा में कजरी टाइल्स के काम करते हैं हम यहां पर सेनिटरी का और टाइल्स का उत्रपदेश के अब तक की खबरों में फिलाल बस इतना है और देश जुर्या की तमाब खबरों के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीवी नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार